सबको जय यीशु की। प्रभु यीशु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, नवजीवन का संदेश इस शीर्षक के अंतर्गत प्रतिदिन का ईश्वर का जीवंत वचनों को सुनने के लिए, समझने के लिए, उन वचनों के अनुसार जीवन बिताने की शक्ति, सामर्थ्य, कृपा, अनुग्रह मांगने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज फरवरी की 28 तारीख है, बुधवार है और आज के दिन में प्यारे भाइयों बहनों, सर्वप्रथम प्रभु हम सबों को यह सिखाता है कि क्रिस्तीय जीवन समर्पण का जीवन है, सब कुछ निछावर और अर्पित करते हुए जीने का जीवन है। इसलिए प्रभु यीशु मसीह सबसे पहले अपने अनुयायियों से, अपने शिष्यों से यह कहता है कि यीशु का जीवन किस, किस प्रकार का जीवन है। इसलिए प्रभु अपने वचनों के द्वारा बताता है, हम यरूशलेम जा रहे हैं, यानी कि इसका लक्ष्य, इसका उद्देश्य क्या है यरूशलेम जाने का, इस बात को स्पष्ट करते हैं। प्रभु बताते हैं किस प्रकार का जीवन वो बिताने वाले हैं, क्या उनको करना होगा और उसके विरोधी क्या करेंगे, किस प्रकार के दुख तकलीफ उनको उठाना है और इन सब के बावजूद आखिर में जीत किसकी होगी। ये सारी बातें प्रभु अपने शिष्यों को अवगत कराते हैं ताकि वो विचलित ना हो, विश्वास में ना टूटें, बल्कि वो तैयार रहें, सतर्क रहें, सावधान रहें, विश्वास में मजबूत रहें। इस वजह से वो अपने शिष्यों को तैयार करते हैं। आगे प्रभु हमें बताता है, भले ही यरूशलेम, अ, जा, जाने के बाद उनके साथ महायाजक और शास्त्री के हवाले वो कर दिए जाएंगे, उनको प्राणदंड की आज्ञा सुनाई जाएगी और गैर, गैर यहूदियों के हवाले उनको कर दिया जाएगा, जिससे कि वो उनका उपवास करें, उनको कोड़े लगाएं, क्रूस पर चढ़ाएं। ये सारी दुख भरी, दर्द भरी बात अपने प्र-, शिष्यों को प्रभु इसलिए बताते हैं ताकि वो इन सभी बातों से ना केवल, अ, बातों का सामना करने के लिए तैयार रहें, बल्कि सतर्क और सावधान रहें। इस बात का, बात को देखकर अपने विश्वास को ना खोएं, विचलित ना हो, बल्कि इन सब में और मजबूत हो जाएं। इसलिए प्रभु आखिर में क्या कहता है, लेकिन जीत प्रभु की होगी, लेकिन तीसरे दिन वह जी उठेगा। यानी कि प्रभु अपनी प्रभुत्व की महिमा अपने शिष्यों को बताते हुए उनको तैयार करते हैं कि क्रिस्तीय जीवन यानी कि यीशु का अनुसरण करने का तात्पर्य यह है कि दुख, संकट, परेशानियों का सामना हमें करना है, करना पड़ सकता है, लेकिन वो हार ना मान के चलें, उसका एक नकारात्मक अर्थ ना निकालें, बल्कि इस बात पर विश्वास रखें कि जीत प्रभु की होगी और प्रभु के साथ जुड़े हुए लोगों की होगी। प्रभु के साथ जुड़े हुए लोगों को कोई भी ताकत, व्यक्ति, शक्ति, व्यक्ति हरा नहीं सकेगा। जिस प्रकार से संत पौलुस रोमियो को लिखे हुए पत्र अध्याय आठ पद संख्या पच्चीस से आगे कहता है, यदि ईश्वर हमारे साथ है कौन हमारा विरुद्ध होगा? कौन सी चीज़ हमें ईश्वर के प्रेम से वंचित करेगी? क्या भूख, क्या जोखिम, क्या तलवार, नग्नता, अत्याचार, संकट, बीमारी, महामारी, कौन सी बात, कौन सी चीज़ हमें प्रभु के प्रेम से वंचित करेगी? कोई भी हमें प्रभु के प्रेम से वंचित नहीं करेगा। इस प्रकार से प्रभु अपने शिष्यों को मजबूत करता है, तैयार करता है क्रिस्तीय जीवन जीने के लिए। उनको एक हिम्मत और साहस देता है, एक विश्वास देता है, ये कहते हुए कि जीत प्रभु की होगी। और दूसरी बात आज के दिन हम देखते हैं प्रभु यीशु को, और आज के पहले पाठ में हम देखते हैं नबी यिर्मयाह को, दोनों को अपने ही लोगों के द्वारा, अ, विरोध या विद्रोह सहना पड़ा और उन सबसे, अ, वि-, भले ही उन्होंने विरोध का सामना किया, लेकिन विरोधी जीत नहीं पाए प्रभु पर। इसलिए आज भी हमारे जीवन में कई प्रकार के विरोधी हो सकते हैं, विरोध करने वाले, विरोध जताने वाले हो सकते हैं। हमें विचलित नहीं होना है, हिम्मत नहीं हारना, बल्कि प्रभु पर अपना विश्वास कायम रखते हुए अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए प्रभु हमें बताता है। और एक बात प्रभु आज के दिन में हम सबों को सिखाता है, अगर कोई व्यक्ति बड़े स्वार्थ के वजह से अपने व्यक्तिगत, व्यक्तिगत फायदा ढूंढते हुए अगर प्रभु का अनुसरण करता है तो ये उचित नहीं है, ठीक नहीं है, अच्छा नहीं है। जैसे कि हम आज के सुसमाचार में देखते हैं, जबेदी के पुत्रों के माता प्रभु के पास आके एक स्वार्थ भरा सवाल करती और कहती है, मेरे ये दो बेटे हैं, इनको एक दाएँ और बाएँ बैठने का अधिकार दिया जाए। लेकिन प्रभु कहता ये, ये मेरा, अ, निर्णय नहीं होगा, ये स्वर्गीय पिता का निर्णय होगा। स्वर्गीय पिता उन्हें पुरस्कार देगा जो उसके अनुसार जीवन बिताएगा, जिसने उसके लायक अपना जीवन में बल-, बलिदान अर्पित किया हो, उसके लिए वो पुरस्कार स्वर्गीय पिता तय करेगा। यानी कि हम सबों के लिए प्रभु क्या, अ, वच-, संदेश देता है, हम सबों को यही बताता है, हमें स्वर्ग में, अ, पुरस्कार या स्वर्गीय पुरस्कार, जो भी पुरस्कार हमें तब मिलेगा वो हमारे कर्मों के अनुसार होगा। हमारे जीवन किस प्रकार का इस धरती पर उसके, उस पर निर्भर करता है। इस बात को प्रभु हमें सिखाता है। तीसरी बात प्रभु हमें सिखाता है, दुख उठाए बिना सुख हमारे जीवन में नहीं आ सकता। प्रभु ने हर प्रकार के दुख संकट का सामना किया, दुख उठाए, बलिदान चढ़ाया, अपने आप को निछावर कर दिया, सब कुछ, अ, सब कुछ स-, अ-, अर्पित किया मानव जाति की कलीसिया के उत्थान के लिए, विकास के लिए। और तभी जाके वो सुख यानी कि वो जीत का आनंद हम सबों को प्राप्त हुआ। यही बात प्रभु हमें सिखाता। आज के, आज के परिवेश में भी अगर हम, अ, चाहते हैं क्रिस्तीय जीवन बल और क्रूस उठाना नहीं चाहते तो हमें क्रिस्तीय जीवन का आनंद नहीं मिल सकता। क्रिस्तीय जीवन का तात्पर्य क्रूस उठाना, वो भी इस चालीसे के अवधि में हम लोग क्रूस का मार्ग की भक्ति करते हैं, विशेष त्याग तपस्या करते हैं, प्रार्थना करते हैं, अलग-अलग प्रकार के त्याग तपस्या, तकलीफ परेशानी को उठाते हुए कष्ट जो उठाता है उसको सुख मिलेगा, उसको आशीष मिलेगी, बरकत मिलेगी, आनंद और खुशियाँ मिलेगी। प्रभु हमें सिखाता है। चौथी बात आज के दिन में प्रभु हम सबों को सिखाता है, प्रभु यीशु मसीह सेवा करने, उद्धार करने और, और अपना प्राण अर्पित करने के लिए आए। प्रभु यीशु मसीह कुछ भी हासिल करने के लिए नहीं अपने लिए, बल्कि सबों के लिए अपना जीवन अर्पित करने के लिए, अपना प्राण अर्पित करने के लिए, अपना आत्मा अर्पित करने के लिए, अपना मांस अर्पित करने के लिए, अपना लहू अर्पित करने के लिए, अपनी माँ को हम सबों के लिए अर्पित करने के लिए, अपने स्वर्ग राज्य हम सबों को अर्पित करने के लिए इस दुनिया में आए। इसलिए प्रभु चाहता है कि हम भी एक समर्पण का जीवन बिताएं। क्रिस्तीय जीवन यानी कि समर्पण का जीवन, अर्पित संपूर्ण रूप से अपने आप को अर्पित करते हुए जीने का जीवन है। और इस प्रकार से जो जीता है, अपने आप को प्रभु के हवाले करते हुए, अर्पित करते हुए जीता है, उस व्यक्ति को प्रभु की बहुतायत की आशीष और बरकत मिलेगी। और पांचवी बात आज के दिन में हम सबों को प्रभु बताता है, कुर्सी, पद या प्रतिष्ठा, सम्मान हर कोई चाहता है। हर किसी को चाहिए कुर्सी, पद, प्रतिष्ठा, सम्मान हर कोई चाहता है, लेकिन मिलता उसे ही है जो विनम्र और विनीत है, जो प्रभु के मार्ग पर चलता है। यानी कि अगर कोई कामना करता है मुझे कुर्सी मिलनी चाहिए, पद मिलना चाहिए, प्रतिष्ठा मिलना चाहिए, मान सम्मान मिलना चाहिए, मेरा नाम आना चाहिए, मैंने इतना कुछ किया कलीसिया के लिए, इतनी सेवा कर दी, उस पद में रहा, इस पद में रहा, मेरा मान सम्मान हो, ऐसा कुछ सोचता है, वो क्रिस्तीय जीवन है। क्रिस्तीय जीवन जैसे प्रभु यीशु स्वयं कहता है, मैं सेवा कराने नहीं, सेवा करने के लिए। क्रिस्तीय जीवन सेवा करने का जीवन है। क्रिस्तीय जीवन अपने आप को प्रभु के हाथों में अर्पित करने का जीवन, क्रिस्तीय जीवन अपने सब कुछ निछावर करने का जीवन प्रभु के हाथों में। और इस प्रकार का जीवन जो जीता है, बिताता है, वही प्रभु की सेवा करेगा, कलीसिया की सेवा करेगा और प्रभु उसको पुरस्कार देगा। इस प्रकार का जीवन बिताने के लिए प्रभु आज के वचनों के द्वारा हम सबों को निमंत्रण देता, बुलाता है। भाइयों बहनों, प्रभु को धन्यवाद दें, प्रभु के वचनों के लिए धन्यवाद दें और इस वचनों के अनुसार जीवन बिताने की शक्ति सामर्थ्य मांगे। प्यारे प्रभु जी, धन्यवाद आज के दिन के लिए, आज के वचनों के लिए, इन चुनौती भरे वचनों के सम-, समझने के लिए, उसके अनुसार जीवन बिताने के लिए। प्यारे प्रभु जी, हमारी मदद कर, हमारी सहायता कर और हमें शक्ति सामर्थ्य प्रदान कर। दुआ करते हैं उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से, आमीन।